बागलोरू के आसमान में सहस और शौरे के दूसरे दिन अमरीकी फाइटर जेट F-35A लाइटिनिंग 2 को देखने के बाद हर कोई इस लाग को विमान की खासियत या फिर खुबी जाना चाहता है तो हम आपको बताते कि अखिर क्यों इसे अमेरिका का सबसे भरोसे मन्द योद्धा कहा जाता है पांचवे जनरेशन के सपाइटर जेट की सबसे बड़ी खुबी है कि ये वर्टिकल टेक ओफ और लाइनिंग कर सकता है F-35 का इंजन 43,000 पाउंड यानि की करीब 19,000 किलो का श्रस यानि की प्रतिक्रिया बल्ब पैदा करता है और इसकी दूश्री सबसे बड़ी हांकिती है कि इसे उडान के लिए एक ही पाइलिट की जरूत पढ़ती है F-35A की रफटार घजब की है अमेरिका का ये लड़ाओ को विमान 1975 किलोमीटर प्रति घंटे की रफटार से उडान भर सकता है इसे बेहत खतनाग पाइटर जेट की कॉमबेक रेंज 1249 किलोमीटर है लड़ाओ को विमान F-35 पचास जार फीत तक उडान भर सकता है और इसमें चार बेरल वाली 25 mm की बैटरी कैनन लगी है जो की एक मिनट में 180 गूलियां दाख सकती है दुश्मनों को दवाह करने के लिए F-35 में चार तरीके से बॉम लगाए जा सकते है पांच में जनरेशन के इस पाइटर जेट में हवा से हवा में मार करने वाली मिसाले भी लगी है अपनी तोफानी रफ्तार और आकार की बच्छर से अमेरिका का ये बाहुवली दुश्मन की रड़ार पर भी नहीं आता किसी तरह का मौसम हो लड़ाको विमान को उड़ान से कोई नहीं रोक सकता F-35 के लंबाए 51.4 पीट है जबकि इसकी उचाए 14.4 पीट है अमेरिके पाइटर जेट F-35A लाइटिन्ग 2 विंग स्पैंट यानि की उसके पंक्रों का फहला 35 फीट है हलाकि कई मौकों पर ये विमान सावालों की घेरे में भी आ चुका है लेकिन इनकी क्षमता को नजर अंदाज नहीं किया चाँ सकता और इसके प्रोटोटाइप ने पहली बार 15.6 पर उड़ान भरी थी कंपनी अब तक 770 युनिट बना चुकी है एक F-35 विमान की कीमत 122 मिलियम डॉलर यानि की 1000 करोर अमेरिकी से ना के तीनों अंग यानि की जल्थल और पायू इस फाइटर जेट का इस्तमाल करते हैं इस विमान की डिमान दुनिया में बहुत ज्यादा है और आज के ले लग रही है कि भारत भी अमेरिका से इसे खरीदने की प्रक्रिया शुरू कर सकता है ब्रिचन, आस्ट्रेलिया, कैनड़ा, इटली, नॉर्वे, निदलैंड, दक्षन कोरिया, डेन्माग, इस्रेल, जिपान और तुर्की F-35 का इस्तमाल करते हैं बैंगलोर एर शो के दौरान, अमरीगा की वायूसेना ने अपने लेटिस्ट स्टेल्थ मल्टी रोल फाइटर विमान F-35 का प्रदर्शन किया गौरतलब बात ये है कि F-35 एक स्टेल्थ विमान है, यानि जब ये आस्मान में उड़ता है तो दुश्मन का रेडार इसको पकड़ नहीं पाता और इसलिए दुश्मन जमीन से इसके उपर एंटी एरकाफ मिसाल सिस्टम फायर नहीं कर सकता दूसरी बात, F-35 जो है वो इस तरह से बनाया गया है कि जरुवत पढ़ने पर ये ध्वने की गती से एक दशमलव छे गुना ज़्यादा स्पीड से यानि एक दशमलव सिक्स माक की स्पीड से शत्रु की टरिटरी में 2800 किलोमीटर तक अग्रसर हो सकता है इसमें दो तरह की हवा से हवा में मार करने वाली मिसाईलें लगी है एक है AIM-9X और दूसरा AIM-120 एमराम मिसाईल खास बात यह है कि एमराम मिसाईल जो है वो शत्रु के जहाज को 150 से 120 किलोमेटर की दूर से ही भाप लेता है और उसको शूट डाउन कर सकता है